नमस्कार दोस्तों, मीडिया क्रिशन स्टूडियो में आपका स्वागत है दोस्तों, पिछले वाले वीडियो यानि कि कैलिग्राफिक वीडियो में हमने एक एफेक्ट को यूज किया था जैसे कि कोई भी कीबोड का बटन को प्रेस करते हैं, तो प्रोजेक्ट में वो शो कर रहा था या फिर डेक्स्टॉप पे वो शो करता था वो कैसे करते हैं, वो कौन सा प्लगिन्स हैं, वही आज का वीडियो में हम लोग सीखेंगे तो चलिए बैक टू दा कम्प्यूटर दोस्तों जब भी हम लोग कोई भी कीबोड का बटन को प्रेस करते हैं, तो ये डेक्स्टॉप पे शो करेगा इसके लिए हम लोग जाएंगे गुबल सर्च में और यहाँ पे टाइप करेंगे क्यू आई प्रेस और जो सबसे पहले जो दिखाई दे रहा है क्यू आई डिस्प्लेय रियल टाइम की स्ट्रोक एंड माउस इसपे क्लिक करेंगे, ये सॉफ्टियर ओपेन हो गया और पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे और नीचे में डाउनलोड लाइट है और पर्चेस लाइसेंस है, टो हम extract करेंगे, extract here कर दिए अब इसमें पासवर्ड डिमान कर रहा है, पासवर्ड के लिए यहाँ पर यही वेबबसाइट पर पासवर्ड अप Twitter शो किया हुआ है, पासवर्र अप डाउनलोड 00 तो हम 00h type करके ok कर देंगे तो extract हो जाएगा, अब इसमें दो फाइल शो कर रहा है, एक है readme और एक इसका application है, तो सबसे पहले एक folder में इस file को save कर लेंगे, उसके बाद application को install करेंगे, application पर right click करके run as administrator पर click करेंगे और application page मेरा यहाँ पर open हो जाएगा, और इस पर accept करेंगे तो application मेरा install हो जाएगा, दोस्तों desktop पर keystroke शो करने लगा, और right side में इसक को हम लोग cross कर देंगे, जैसे हम लोग कोई भी key को या फिर mouse को press करते हैं, तो यहाँ पर display में show करता है, और यह सिफ left side में fix है, इसको हम लोग कैसे adjust करेंगे, यह हम आपको पहले बताते हैं, तो हम लोग right side में logo icon है, उस पर tap करेंगे, और यहाँ पर logo bug है, अगर आपका इस adjust करेंगे, तो यहाँ पर मैं premiere pro open कर लिया, और यहाँ पर अपने हिसाब से इसको adjust कर लेंगे, दोस्तो की stroke यानि qi press का वीडियो इतना ही तक है, हम लोग इसको ऐसे install कर सकते हैं, और ऐसे adjust करके हम लोग वीडियो बनाते हैं, जाते जाते मैं आपको इतना ही कहूँगा, बह अगले वीडियो में